आज आवी दोस्तों सबसे पहले तो नियली डब्वेग बारे में जानकारी दूँँ आपको कि यह है टॉयलेट जब कोई यहां पर ठेके दार कोई ठेका लेता घर बनाने का तो टॉयलेट अपने साथ में लेके आता है कहीं सड़क किनारे दार कोई जगा ढूनते नहीं हो ल सामने जो आपको लकड़ी की फर्रे दिखाई देने रखे हुए इन सबसे घर बनेगा और जो घर भी यह दिखाई दे रहा है बनने के बाद शायद ऐसा ही यह हो सकता इससे भी खुबसेद घर बनने के बाद तयार हो और यहां पर घर बनने के लिए इंटा, सीमेंट, गार भजरी, रेता, उसकी दरवत नहीं होती, कुछ भी और विए सामने आपको सीमेंटेट पट्टी हैं देखाई देरी जिस पर लका बैठा हुआ है वो बांडरी ही जिसके ओपर दिवारे खड़ी होंगी और यह क्यूकर बेसमेंट से बन रहा है घर तो इसलिए अब ही मैं द रॉल स्पेस लिख वह है वो डेड एरिय उता घर का उसके बारे में कभी बताएंगे वो क्या होता है और यह नीचे जो सीमेंटेट दिवारे दिख रही है इसी की ओपर सारी दिवारे उठेंगी और यह बेसमेंट है एक तरीके और यह जो हम यह लकडी की जो दिवारे बन होगे तो आप इसको देख सकते हो कि हम किस तरीके से इसका निरमाल करते हैं या कैसे बनाते हैं हमारा काम सिर्फ घर का फ्रेम बनाना है और नीचे जो अभी आपको जो सीमेंट की दिवारे दिख रही है उसके ऊपर हम फर्ष डालेंगे और दिवारे खड़ी करेंगे जब आप देखाओ को तो आपको अच्छा लगेगा और हमें इसको बनाने में लगबग तीन से चार हफ्ते लगें पूरे घर को बनाने में और आप आना यहां पर आकर देखना मेरी तरफ से तो यह है कि हम तीन हफ्ते में बना देंगे लेकिन हो सकता है कि हमारे को चार हफ्त तो किस तरीके से जो हमें इस घर को बनाते हैं या कैसे construction काम करते हैं और मुझे खुशी होगी तुम्हारे को बता कर के हम कैसे इसारे काम करते हैं और थैंक्यू सो मच यहां आने के लिए और हमारे लिए वीडियो बनाने के लिए थैंक्यू रिची, see you soon और यह जो सारी आपको नेओ दिखाई देरी यह किसी और का काम था वो अपना काम करके चला गया है अब second step है घर का वो इन लोगों की बारी यह frame बनाने की घर के और यही जो आपको boundary दिखाई देरी इनी के उपर अभी flooring भी होगी में घर का फर्ष पड़ेगा तो आप देखना और वो सामझे लड़का है वो ही है मेरा दोस्त जो मेरे को यहाँ पर लेके आए और जो यह काम करने वाई लोग है इनके हर एक के आप देखोगे कमर में वो बंद हुआ है उसमें तमाम तरीके जोले रख हुए है और पीछे उसके दुम की जाने लटा करी हो हतारी है हर एक के पास तो वो इस तरीके सिस्टम से बनाए उन्हें हर एक चीज के जो उनके पा कुछ लकडी की बन रही दिवा जहां पो रिची जा रहा चलता हुआ अभी यही जो दिवारे हैं सब तरफ की इनके ऊपर ही पड़ेगा लिंटर लकडी का लिंटर तो आने वाले जो वीडियो गा उसमें लकडी की फ्लोरिंग और लकडी के लिंटर तक तो नहीं पहुच लेकिन हां लकडी के जो फ्लोर यह जो फर्स बनेगा वो जरूर दिखाऊंगा आपको बनते हो किस तरीकी से बनता है फर्स लकडी का यहां पर मैं सोचता था कि कभी कोई ऐसा मिल जाए मेरे को जिससे मेरे को पूरा शुरू से बिगिनिंग से आप लोग को दिखाने का मौ कि पूर्स पास 49 कि पास को जी किरा मिल pref देग हो उनको ख़नी अरक जिसके पास कमर में तो wiping तो सारा सम्मान ज्यों सब दो में काम कर रहे हैं उनको कहीं उठाने के लिए लेने के जाना निमें वी उता है और और सब उनके पास भी होता, ना किसी कहना पड़ता रहे छोटू, हतोली ला, जरा वो ला, जरा गारा ला, या सीमेंट ला, सब उनके पास अपने ही समानेगा सारा, और अलोरी नाम है बन देगा, दोस बनाया मैंने, और ऐसे बहुत सारे दोस बनाया मैंने भी, क्योंकि हम तो गर्मी आ गई है मौसम अच्छा होने लग गया है तो मैं आपको कुछ अलग डिफिंट तरीकी के वीडियो दिखा पाऊंगा और यह आ रही है बिजली की जिससे वो लकडी काटने काम कर रहे हैं और जो फ्रेमबर्क है उसका नक्षा जो है वो रिची के सामने रखा हुआ है और क्योंकि यह बॉस है तो इसको सब पता है किस तरीकी से क्या होना है यही सब को इंस्ट्रक्शन देता है कि किस तरीकी से कहां पर क्या काम होना है तो वो सारे स्टेप्स में देखता है उन लोगों से काम कर रहाता जाता है जो उसकी टीम के मेंबर है और यहां सब को काम क तो क्योंकि यह बॉस है तो इसको मतलब यह नहीं के उखालियों ने बताएगा बॉस और मातहथ सब एक साथ एक बराबर काम कर रहे होते हैं और अगर मेरी एक कोशिश अच्छी लगी है आपको तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो का लाइक और शेयर और फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में ब्रेक के बाद मेरे यार शब्बा खेर बाइगाइज फिर मिलेंगे